हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Ankit Prajapati आपका अपनी इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फिर से गोल्ड का एनालिसिस करने वाले हैं, तो आइए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं आज का फॉरेक्स फंडामेंटल एनालिसिस, यानी कि आज कौन से फॉरेक्स इवेंट है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने हाई सेंसिटिव न्यूज़ को यहाँ पर लगाया हुआ है और आज शाम को यूएसटी के लिए दो डेटा आने वाले हैं, सीबी कंज्यूमर कॉन्फिडेंस और JOLT job opening report. तो इनमें से ये वाला डेटा काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, बाकी तो सारे डेटा काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट ही रहते हैं। तो यानी कि हमको एक थोड़ा मोटा मोटा आइडिया मिल गया है कि शाम को मार्केट में एक यूएसडी के रिगार्डिंग न्यूज़ है तो मार्केट में अच्छा मूवमेंट आ सकता है शाम के टाइम में, ठीक। तो अभी चलते हैं हम अपने गोल्ड के चार्ट में। दोस्तों गोल्ड के चार्ट की अगर मैं बात करूँ तो इसमें हम क्या ही एनालिसिस करें, क्योंकि इतने दिन से मैं जिस तरीके से आपको वीडियोज़ में समझाता हुआ जा रहा हूँ मार्केट बिल्कुल एग्जैक्टली उसी तरीके से मूव कर रहा है। लेकिन फिर से हम यहाँ पर एक बार रिमाइंड करेंगे जिससे आप लोगों की प्रैक्टिस हो जाएगी, आप लोगों को ज़्यादा बेहतर तरीके से सीखने को मिलेगा और आप खुद से एनालिसिस कर पाएंगे और आप एक इंडिपेंडेंट ट्रेडर बन पाएंगे। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट यहाँ से हाई से गिरा नीचे, लो बनाया, then lower high, then lower low, फिर लोअर हाई, लोअर लो, और इसी प्रकार से मार्केट यहाँ पर नीचे की तरफ चलता रहा। तो यहाँ पर आप अल्टीमेटली जब देखेंगे मार्केट ने जो अल्टीमेटली अपना फाइनल लो बनाया था ये वाला, तो लो बनाने के बाद यहाँ पर ये था लोअर हाई, तो उसके बाद मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट हुआ। और यहाँ पर जैसे कि आप जानते हैं हम कई दिन से इस बारे में जिक्र कर रहे थे कि मार्केट जब अपने इस वाले लोअर हाई को ब्रेक करेगा तो ऊपर की तरफ जाएगा। तो मार्केट ने ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर लोअर हाई को ब्रेक किया, वो ऊपर की तरफ चलने लगा। तो हमारा जो कल का इससे पहले वाली जो लास्ट वीडियो थी उसका एनालिसिस क्या था, मार्केट यहाँ पर था इस वाली रेड कैंडल पर, ठीक। तो यहाँ पर मार्केट ऊपर किस प्रकार से जा रहा है उसके बारे में थोड़ा सा समझिएगा। जैसे कि मार्केट ने अभी अपना फाइनल लो बनाया ये वाला, लो के बाद बनता है high, then higher low, then higher high, फिर यहाँ पर ये हायर लो। तो हमने कल ही बोला था आपको कि अब मार्केट एक न्यू हायर हाई बनाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मार्केट यहाँ से लेके यहाँ तक ऊपर की तरफ जा चुका है। और अभी क्या एक्सपेक्टेशन है, अभी एक्सपेक्टेशन सीधा मूव यहाँ से ऊपर की तरफ आना चाहिए, क्योंकि रीजन बिहाइंड that ये है कि मार्केट अभी अप ट्रेंड में है। अप ट्रेंड में मार्केट हायर हाई और हायर लो बनाता हुआ ऊपर की तरफ जाता है। तो यहाँ पर अभी एक इम्पोर्टेंट बात और आ जाती है कि अभी हमारे यहाँ पर लेवल्स क्या रहने वाले हैं। लेवल्स हमने वैसे तो आपको अपनी लास्ट वीडियो में भी बताए थे, लेकिन फ़िलहाल के लिए हम यहाँ पर जैसे बाय कर रहे हैं तो हमारा पहला लेवल यहाँ पर ये 2930 के आसपास का रहना चाहिए। ये हमारा दोस्तों पहला लेवल रहेगा जब हम बाइंग करेंगे। दूसरा लेवल हमारा यहाँ पर ये 1950 के आसपास रहेगा, ठीक है। तो आपको बाय और सेल करना कैसे है दोस्तों, आपको स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग बाय सेल करना है।
और प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ काम कीजिएगा। स्टॉप लॉस वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर अगर मैं आपको स्टॉप लॉस बताऊं, क्योंकि यहाँ पर ये मैंने फोर आवर का चार्ट लगाया हुआ है, तो यहाँ पर तो स्टॉप लॉस काफ़ी बड़ा बैठेगा। तो स्टॉप लॉस आपको लगाना होता है वही जिस टाइम फ्रेम में आप ट्रेड करते हैं, जैसे कि लेट सपोज पाँच मिनट या पंद्रह मिनट में जो भी आप ट्रेड करेंगे तो आपका स्टॉप लॉस भी छोटा ही होगा। तो जो लोग मतलब अच्छी स्ट्रेटजी के साथ काम करते हैं गुड एंड वेल, लेकिन जिनके पास स्ट्रेटजी नहीं है तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप ज़्यादातर लोग मेरे प्राइवेट ग्रुप में शामिल हो गए होंगे और वहां पर मैंने एक बढ़िया हाई प्रोफाइल स्ट्रेटजी बताई है जिसके भी आप पे आप मार्केट में बढ़िया से ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं गोल्ड एक अप ट्रेंड में है और अप ट्रेंड का काफ़ी ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आपको अंडरस्टैंड भी हो रही हैं, आपको समझ भी आ रही हैं। इसके लिए मुझे भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों ऐसे ही आप सीख कर ट्रेड करते रहिए, सीख कर ट्रेड करेंगे तो आपको ट्रेड करने में भी ज़्यादा मज़ा आएगा। अब इसी के साथ साथ चलते हैं क्रूड ऑयल पर। दोस्तों ये हमारा क्रूड ऑयल का चार्ट है और इसमें हम देख लेते हैं हमने लास्ट टाइम क्या बात की थी। जैसे कि आप देख सकते हैं क्रूड ऑयल में एक हाई पॉइंट बनने के बाद यहाँ से बना low, then lower high, then lower low, lower high, then lower low. तो यहाँ पर से फिर से मार्केट ने लोअर हाई बनाने के बाद एक न्यू लोअर लो बनाया था। तो हमने अपनी लास्ट वीडियो में एग्जैक्टली बोला था कि अभी मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट कर सकता है, इस प्रकार से अभी कंसोलिडेट कर रहा है। तो अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो अपने इस वाले लोअर हाई को ब्रेक करके ऊपर की तरफ जाना पड़ेगा, अदरवाइज मार्केट में अभी न्यू लोअर लो बन सकता है। इसकी काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कल मार्केट ने कोई खास मूवमेंट नहीं दिया है, तो यहाँ पर कोई भी अभी अच्छी खासी वॉलेटिलिटी नहीं है, लेकिन अभी यहाँ पर आप एक अच्छे मूव का वेट कर सकते हैं। मार्केट जब तक अपने इस वाले लेवल से नीचे नीचे है, जो हमारा ये लेवल है 81.60 का, तो इससे नीचे नीचे मार्केट अभी बेयरिश है। अगर इस लेवल को वॉल्यूम के साथ ब्रेक करता है ऊपर की तरफ तो मार्केट ऊपर जा सकता है शॉर्ट टर्म में, ठीक है। तो दोस्तों ये है आज का हमारा गोल्ड का और US OiL का एनालिसिस। दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये एनालिसिस वीडियो पसंद आ रही होंगी और मेरा मोटिव इन वीडियो को बनाने का यही है कि आप लोग इंडिपेंडेंटली एनालिसिस कर सकें। दोस्तों एनालिसिस करना बहुत रॉकेट साइंस नहीं है, कोई भी कर सकता है, कोई भी ट्रेडिंग को सीख सकता है, लेकिन जैसे ही किसी भी सेगमेंट को, किसी बिजनेस को सीखने के लिए उसके कोर फंडामेंटल बेसिक्स स्ट्रांग होने चाहिए। वो अगर आप सिस्टमेटिक वे में उसकी स्टडी करते हैं तो आप उसको सीख लेते हैं। तो सेम वही है ट्रेडिंग में भी, अगर आप थोड़ी इधर मेहनत देंगे और चीज़ों को सीखने का प्रयास करेंगे तो डेफिनेटली आप ट्रेडिंग सीख पाएंगे और आप इंडिपेंडेंटली ट्रेड कर पाएंगे। दोस्तों मैं उन लोगों के लिए भी कहना चाहूँगा, बहुत सारे लोग ज़्यादातर ट्रेडिंग में इस प्रकार से आते हैं कि उन्हें बस कोई हार्ड एंड फास्ट स्ट्रेटजी चाहिए कि बस वो हमेशा लगाएं उससे प्रॉफिट होता रहे, कुछ वो मेहनत नहीं करना चाहते, तो दोस्तों ऐसे लोग ट्रेडिंग में कामयाब नहीं होंगे। दोस्तों बात कड़वी है लेकिन सच है। अगर आपको ट्रेडिंग में लॉन्ग टर्म के लिए सक्सेस होना है तो दोस्तों मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, लेकिन अगर आप अपने ऊपर मेहनत कर लेंगे थोड़े टाइम के लिए तो पूरी लाइफ आप कितनी मौज करेंगे तो ये शायद आपको पता नहीं है, ठीक। तो इसीलिए मैं बोलूँगा कि आप मेहनत कीजिए। मेहनत क्या करनी है, सिर्फ माइंड की मेहनत है, चार्ट को देखना है और चार्ट पर जिस तरीके से एनालिसिस करते हैं, देखिए एनालिसिस करने की टेक्निक्स हज़ारों हैं, ठीक है। तो मैं किसी को गलत या किसी को बहुत ज़्यादा सही नहीं बोलूँगा, क्योंकि टेक्निक वो सही होती है जो आपको समझ आए। तो मार्केट में बहुत सारे मतलब टेक्निक्स पर लोग काम करते हैं, तो जो टेक्निक आपको अच्छी लगती है, मेरी बताई हुई टेक्निक अच्छी लगती है तो उस पर काम कीजिए। अपना कुछ एनालिसिस किया हुआ है, आपने रिसर्च की हुई है, उस पर काम कीजिए, या जो भी आपको अच्छा लगता है। मेन चीज़ क्या है, मार्केट में चार्ट का बिहेवियर समझ आना चाहिए। अगर आपको एक बार चार्ट का बिहेवियर समझ आना शुरू हो गया दोस्तों, तो यकीन मानिए आपको कुछ और करने की आवश्यकता ही नहीं है। सिर्फ एक स्क्रिप्ट पे, मार्केट में इतने सारे पेयर हैं, इतनी सारे स्क्रिप्ट हैं, अगर आप किसी भी एक चार्ट का बिहेवियर समझने लगे कि ये इस तरीके से ट्रेड होता है, यहाँ पर हम इस तरीके से बाइंग कर सकते हैं, इस तरीके से सेलिंग, उसका बिहेवियर समझना, तो दोस्तों आपको ट्रेड करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद करूँगा कि आपको मेरी वीडियोज़ पसंद आ रही होंगी। मैं अपनी वीडियो के माध्यम से आपके साथ अपनी नॉलेज शेयर करता हूँ, आपको थोड़ा मोटिवेट करने की कोशिश करता हूँ। वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और अगर आप अभी तक हमारे प्राइवेट ग्रुप में ज्वाइन नहीं हुए हैं तो प्राइवेट ग्रुप में ज़रूर ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर मैंने बहुत एडवांस लेवल की स्ट्रेटजी आपके साथ शेयर की हुई है और उसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना है, सब कुछ आपके लिए निःशुल्क है। और उसके लिए जस्ट आपको एक ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कराना होता है और ट्रेडिंग अकाउंट्स के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। अगर वहाँ पर आपका ऑलरेडी अकाउंट है तो मुझे Whatsapp पर मैसेज कीजिएगा, आप अपना आईबी भी चेंज कर सकते हैं। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो में। Thank you.